नमस्कार। दिनांक 22 मार्च 2019 की दोपहर से भूमिसुत अंगारक ग्रहों में सेनापति मंगल अपने राशिक्रम को परिवर्तित करके अपने राशि स्थान को यानी कि मेष राशि स्थान को छोड़कर आगे बढ़ जाएंगे और वृषभ राशि जो कि शुक्र की राशि है वहां पर बढ़ने का कार्य कर जाएंगे। तो 12 ही राशि वाले जातकों के ऊपर उनके मन की संरचनाओं के आधार पर किस तरह के परिवर्तन सामने लेकर आने का कार्य करेंगे, इसकी संपूर्ण चर्चा, जानकारी और विश्लेषण लेकर मैं आप सभी के समक्ष यहां उपस्थित हूं। सर्वप्रथम आप देखिए कि भूमिसुत जब भी अपनी स्थितियों को परिवर्तित करते हैं तो कॉन्फिडेंस के अंदर, आत्मविश्वास के अंदर, तेज कारक स्थितियों के अंदर एक आमूलचूल परिवर्तन करके व्यक्ति के सामने रखने का कार्य करते हैं। इनमें तेज तत्व प्रदान है, अग्नि तत्व प्रदान है। तो जब अगर हम मेष राशि वाले जातकों से शुरुआत करें तो द्वितीय स्थान के अंदर आ जाएंगे, सेकंड हाउस के अंदर जब भी मंगल आते हैं तो कुटुंबी जनों के साथ में तलखियां रखवाने का कार्य करते हैं और वो भी शुक्र के राशि स्थान के अंदर जब आते हैं तो आप देखिए कि व्यक्ति की व्यंग्यात्मक शैली जो है वो नेगेटिविटी की तरफ जाती है और वहां घर परिवार से दुविधाएं और दिक्कतें निकलकर कई बार सामने आने का कार्य भी करती है। वाणी के साथ में वाद विवाद करने की पोजीशंस कई बार बनी रहती है और चौथी दृष्टि से जब पंचम स्थान को देखते हैं, क्षमताओं को धारण करने के स्थान को देखते हैं, तो वहां पर तो क्षमताएं बढ़ाने वाले हो जाते हैं। कोई भी स्पोर्ट्स पर्सन है और अगर वो मेष राशि का जातक है तो उसके लिए इस स्थिति को बेहद शानदार कहा जा सकता है, किंतु कुटुंबी जनों के हिसाब से इस पोजीशन को कतई ठीक नहीं कहा जा सकता। साथ में ही दूसरी पोजीशन अगर आप देखें, अगर आप किसी स्वजन के साथ में किसी व्यापार के साथ संलग्न है तो लिक्विडिटी का ब्लॉकेज भी निकलकर सामने आने का कार्य कर सकता है। पूरी हद के साथ में बचकर चलने का कार्य करें मेष राशि वाले जातक। और यही अति आत्मविश्वास भी कई बार व्यक्ति के लिए घातक हो जाता है जब भी सेकंड हाउस के अंदर मंगल यहां विराजित हो जाते हैं। भाग्य की प्रखरताओं को बिल्कुल निस्तेज कर देते हैं क्योंकि आठवीं दृष्टि से भाग्य स्थान को देखने वाले हो जाते हैं। मेष राशि वाले जातकों के लिए मंगल के हिसाब से और मंगल की इन पोजीशंस के हिसाब से भाग्य आपको सपोर्ट नहीं करेगा, किंतु स्पोर्ट्स पर्सन है उसके लिए यह समय शानदार कहा जा सकता है। वृषभ राशि वाले जातकों के लिए बात करें तो पहले आपको ढैया जनित व्यवस्थाओं के साथ में जो दो चार होना पड़ रहा है और साथ में ही मंगल जब यहां विराजित हो गए तो जो लगातार संघर्ष शनि की ढैया जनित व्यवस्थाओं के साथ आपके लिए बने हुए थे उसमें निरंतरता के साथ में कमी आती हुई देखी जा सकती है। आत्मविश्वास प्रचुरता के साथ में आपके साथ में खड़ा होगा। सातवीं दृष्टि से जब व्यापार स्थान को देखेंगे तो व्यापार के भी कार्यकलापों के अंदर वृद्धि होती हुई देखी जा सकती है, जो कि आपकी सोच के साथ में और आपके अनुशासन की कमी की वजह से व्यापार रफ्तार नहीं पकड़ रहे थे। मंगल की इस पोजीशन के आते ही 22 मार्च से ही आप बहुत बड़े परिवर्तन खुद के साथ में महसूस करते चले जाएंगे। तो ये तो रही वृषभ राशि वाले जातकों के साथ में स्थिति। अगर किसी रोग के साथ आप लंबे समय से दो चार थे तो वहां पर भी निवृत्ति और निजात मिलती हुई पूरे तरीके से देखी जा सकती है।
मिथुन राशि वाले जातकों के लिए यहाँ आप देखिए कि बुध प्रधान राशि वाले जातकों के लिए ट्वेल्थ हाउस के अंदर चंद्र राशि के माध्यम से मेरी चर्चा रहती है। ट्वेल्थ हाउस के अंदर जब मंगल विराजित होने का कार्य कर जाते हैं तो जो लोग भी बाहर रह रहे हैं व्यापारिक गतिविधियों को बढ़ाने के लिए, दूसरी किसी भी पोजीशन को बढ़ाने के लिए, वहां पर भी दिक्कत और दुविधाएं निकलकर सामने आ सकती है। किंतु पराक्रम आपका साथ पूरे तरीके से देगा। साथ ही साथ में रोग और शत्रु हंता स्थितियों का भी मंगल यहां विराजित होकर निर्माण करते हैं, यानी कि रोग नहीं सताएंगे और शत्रु भी आसपास पनपने से आपके डरेंगे। बैकबाइटिंग वगैरह बहुत अलग बात है, किंतु दूसरी कोई भी पोजीशन आपको डिस्टर्ब करने वाली बिल्कुल भी नहीं होगी। मिथुन राशि वाले जातकों के लिए यह समय अच्छा कहा जा सकता है। वाणी पर अत्यधिक खर्च से आप बचिएगा। एक तो बुध राशि प्रधान जातक, और जब भी मंगल ऐसी पोजीशन के अंदर आ जाए तो व्यक्ति वाणी पर खर्च बहुत अधिक करता है, और जब वाणी पर व्यय करता है तो कई बार उसके लिए दुविधाएं भी सामने निकलकर, कॉन्ट्राडिक्शंस भी सामने निकलकर आने का कार्य करते हैं। वहां से भी आपको बचकर चलने की आवश्यकताएं रहेंगी। कर्क राशि वाले जातकों के लिए, चंद्रमा प्रधान राशि वाले जातकों के लिए एकादश स्थान के अंदर मंगल विराजित हो जाएंगे, और वो भी जब शुक्र की राशि के अंदर विराजित हो, उपचय स्थान के अंदर, अंतिम उपचय के अंदर विराजित हो, तो आप देखिए कि जीवन के जो सर्वांगीण लाभ है, जो पराक्रम की वजह से रुके हुए थे, वो निरंतर गति के साथ में आगे बढ़ते हुए दिखाई देते हैं। साथ ही साथ में क्षमताओं को धारण करने के भाव पर जब मंगल की ये दृष्टि पहुंचती है तो आप देखिए कि व्यक्ति की क्षमताएं भी लगातार बढ़ती चली जाती है। साथ में ही आप कोई भी लोन वगैरह लेने से इस टाइम फ्रेम के अंदर बचिएगा तो आपके लिए समय अंतराल और अधिक अच्छा कहा जा सकता है कर्क राशि वाले जातकों के लिए। सिंह राशि वाले जातकों के लिए बात की जाए तो दशम स्थान के अंदर, कर्म स्थान के अंदर, जहां कोई भी ग्रह अपने कर्म के अनुसार नेगेटिव रिजल्ट देने वाला नहीं होता, जब सिंह राशि के लिए दशम स्थान के अंदर मंगल विराजित हो जाएंगे, आपके प्रमोशन की संभावनाएं अटकी हुई थी, कर्म की गतिशीलता लगातार रुकी हुई थी, वो पूर्णता के साथ में लगातार बढ़ती हुई आपको दिखाई देगी। पिता के साथ संबंधों के अंदर हल्की फुल्की कटुता देखी जा सकती है, सुखों के अंदर न्यूनता देखी जा सकती है, किंतु आपकी जो शारीरिक बल है वो लगातार आपको बढ़ता हुआ दिखाई देगा। साथ ही साथ में कर्म में अनुशासन की अगर कमी थी, ये जो 45 दिन का समय अंतराल रहेगा इसको पूरे तरीके से आप गिफ्टेड मानिएगा इस साल के अंदर। और कोई भी अनुशासन, डिसिप्लिन की पोजीशंस के अंदर आप खुद को लेना चाहते हैं तो उसका इनिशिएटिव यहीं से पाएं तो बहुत ही अच्छा और बेनिफिट देने वाला आपके लिए कहा जा सकता है। कन्या राशि वाले जातकों के लिए जब हम बात करते हैं तो भाग्य स्थान के अंदर आ जाएंगे। भाग्य को इतना सपोर्टिव रखने वाले नहीं होते, यहां विराजित होकर ऐसी पोजीशन के अंदर विराजित होकर मंगल यानी कि भाग्य के अंदर थोड़ी सी कमी लेकर आ सकते हैं। शुक्र के राशि स्थान के अंदर यानी कि वृषभ राशि स्थान के अंदर जब विराजित होंगे चूंकि हम नवम स्थान से ही हायर स्टडीज की भी पोजीशंस को देखते हैं तो वहां पर भी व्यवधान निकल कर आ सकते हैं। कोई अफेयर वगैरह ऐसा निकल कर आ सकता है आपके लिए जो आपकी स्टडी के अंदर, आपके कंसंट्रेशन के अंदर, फोकस के अंदर एक रोक और एक ब्लॉकेज देने का पूरे तरीके से कार्य करता हुआ दिखाई दे। तुला राशि वाले जातकों के लिए जहां हम बात करते हैं तो आप देखिए कि अष्टमस्थ आ जाएंगे मंगल। एक तो हिडन प्रॉब्लम्स के माध्यम से दिक्कत और दुविधाएं निकल कर आ सकती है। आपके डिसीजंस के अंदर तीव्रता आपको दिक्कत देने का काम कर सकती है, किंतु आत्मविश्वास पूरे तरीके से तेज तत्व प्रदान ग्रह की वजह से आपके साथ में मौजूद रहेगा। भूगर्भीय व्यवस्थाओं के अध्ययन से जो लोग जुड़े हुए हैं, यानी कि रिसर्च के क्षेत्र में पीएचडी आदि से जुड़े हुए हैं, भूमि सुत जब अष्टम स्थान के अंदर हिडन हाउस के अंदर आकर विराजित हो जाए तो वहां पर रिजल्ट्स के अंदर पॉजिटिविटी देने वाले होते हैं पूरे तरीके से। तो इस माध्यम से भी आप बेनिफिट उठाते हुए चले जाइएगा। साथ ही साथ में वृश्चिक राशि वाले जातकों के लिए मैं बात करूं, जिन्हें साढ़े साती का अंतिम अंतराल भी चल रहा है, तो वहां आप सर्वप्रथम ये पोजीशन देखिए कि गृहस्थ में दिक्कत और दुविधाएं निकलकर सामने आने का कार्य कर सकती है। डिस्टर्बेंसेस आपको सताने का कार्य वहां पर पूरे तरीके से कर सकते हैं। पार्टनरशिप के अंदर आपको यह लग सकता है कि मेरा पार्टनर बहुत अधिक मेहनत कर रहा है, मैं अभी तक इतनी अपने एफर्ट्स नहीं दे पा रहा हूं, तो वो भी थोड़ी सी आपकी एक मेंटालिटी के अंदर डिस्टर्बेंसेस क्रिएट होने वाली पोजीशन कही जा सकती है। साथ ही साथ में व्यापारिक गतिविधियों के अंदर प्रखरता देखी जाएगी, किंतु किसी भी निर्णय के अंदर बहुत तीव्रता के साथ में जाने का कार्य आप नहीं करें। धनु राशि वाले जातकों के लिए जहां षष्ठ स्थितियों के अंदर आएंगे और साढ़े साती का जिनको मध्यम चरण है, वहां पर रोग और शत्रु तो नहीं पनप पाएंगे, किंतु लोन लेने के अंदर आप बहुत जल्दबाजी मत रखिएगा। भाग्य आपको इतना सपोर्ट देता हुआ इस टाइम फ्रेम के अंदर दिखाई नहीं देता है। जो लोग भी बाहर के साथ किसी भी कामकाज से जुड़े हुए हैं उनके आत्मविश्वास में पूरे तरीके से वृद्धि होगी। अगर आप अपने गांव से निकलकर शहर की ओर पलायन कर रहे हैं, शहर से निकलकर अगर आप किसी और प्रदेश की ओर पलायन कर रहे हैं, किसी देश की व्यवस्थाओं से निकलकर किसी और कॉन्टिनेंट की तरफ भी प्रस्थान कर रहे हैं, तब भी ये समय अंतराल आपके भीतर से एक अनोखा प्रस्फुटन देगा और एक अनोखी पॉजिटिविटी देता हुआ दिखाई देगा, किंतु लोन की पोजीशंस के माध्यम से आपको बचकर चलने की आवश्यकताएं रहेंगी। मकर राशि वाले जातकों के लिए जिनको अभी अभी साढ़े साती का ये फेज जो है चल ही रहा है, वहां आप एक पोजीशन सर्वप्रथम देखते हैं कि जो लोग भी, जो भी महिलाएं कंसीव कर चुकी हैं, मंगल जब भी ऐसी पोजीशन के अंदर आए आप बचकर चलें। स्टडी के अंदर फोकस और कंसंट्रेशन आपको बढ़ता हुआ दिखाई देगा। जीवन के सर्वांगीण लाभ मकर राशि वाले जातकों के लिए निकलकर सामने आने का कार्य करेंगे। इस स्थिति को काफी हद तक ठीक कहा जा सकता है। किंतु कुंभ राशि वाले जातकों के लिए जब फोर्थ हाउस के अंदर मंगल विराजित हो जाते हैं तो भूमि से संबंधित विवादों के अंदर तो भले ही आराम तलबी दे, किंतु व्यक्ति जनित सुखों के साथ में आगे बढ़ने का कार्य नहीं कर पाता। साथ ही साथ में मां और पुत्र के साथ में, मां और पुत्री के संबंधों में भी कई बार मंगल ऐसी तलखियां लेकर आते हैं जो कि बेवजह विवादों का कारण बनने का भी एक तरह से कार्य करते हैं। मीन राशि वाले जातकों के लिए पराक्रम स्थान के अंदर मंगल आ रहे हैं तो आपके पराक्रम के अंदर निरंतर वृद्धि होती हुई देखी जा सकती है। प्रमोशंस आदि रुकी हुई थी, जॉब चेंजेस की तरफ अगर आप जाना चाहते थे तो वो स्थिति अच्छी, किंतु मंगल तराजू के दोनों ही पलड़े बराबर रखने का कार्य करते हैं। भाइयों के साथ में तलखियां, मित्रों के साथ में संबंधों में दिक्कत और दुविधाएं देने का भी कार्य कर सकते हैं। वहां से आपको बचकर चलने की आवश्यकताएं रहेंगी। हनुमंत उपासना ज्यादा से ज्यादा करें और उसके साथ में ही बढ़ते चले जाएं। ये राशि क्रम बहुत सारी राशि वाले जातकों के लिए पॉजिटिव एफर्ट्स की पोजीशंस को बनाता हुआ दिखाई देगा, तो उसी तरफ से आप अपने क्रमोन्नत गति के साथ में चलते चले जाएं। मैं और कई ऐसी जानकारियों के साथ समय दर समय आप सभी के समक्ष यहां उपस्थित होता रहूंगा। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।